जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my JAAN पर स्वागत है। दोस्तों, आपको याद होगा मैं तीन दिन पहले आपको ये बताया था दिसंबर महीने में पुतिन साहब भारत विजिट पे आने वाले हैं, जो वो 2020 में आने वाले थे, लेकिन कोरोना के कारण और बाकी मुद्दों के कारण वो नहीं आ पाए और इस साल के आखिर में वो भारत आएंगे और साथ में उनके विजिट के टाइम में या फिर दो तीन दिन के आगे भारत को पहला S 400 missile मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन आप सब ये जानते हैं कल ही ये कंफर्म हुआ है, भारत को ऑलरेडी S 400 system मिलना शुरू हो गया है। S 400 भारत के लिए सबसे बड़ा एक हथियार के तौर पर आप कह सकते हो, क्योंकि बहुत सारे एक्सपर्ट ये मानते हैं इंडियन एयरफोर्स के लिए अब प्रेजेंट टाइम में 36 राफेल जितना नहीं कर पाएंगे, काम नहीं कर पाएंगे, उससे ज़्यादा काम S 400 missile system आगे आने वाले टाइम में करने वाले हैं। लेकिन जब राफेल फाइटर जेट पिछले साल India आए थे पहली बार, तब हमारे मीडिया में या फिर गवर्नमेंट लेवल पर जितना एक्साइटमेंट था, क्या अब आप देख रहे हो S 400 को लेकर उतना एक्साइटमेंट है? क्योंकि एक तरीके से ये न्यूज़ को आप कह सकते हो सीक्रेट रखा गया, क्योंकि भारत की तरफ से ये न्यूज़ पहले नहीं आया, पहले ये Russia के मीडिया की तरफ से आया। तो अब बड़ा सवाल उठता है, भारत इतना silently S 400 missile system को क्यों एक्वायर कर रहा है? हाँ, ये न्यूज़ तो था कि ये दिसंबर में आ सकता है और इस साल के आखिर में आ सकता है, लेकिन उस तरह से क्यों इसे Celebrate नहीं किया जा रहा है? दोस्तों, आज मैं इसी वीडियो में बात करूंगा क्यों हमारे मीडिया में या फिर गवर्नमेंट लेवल पर राफेल की तरह S 400 को लेकर इतना एक्साइटमेंट क्यों शो नहीं किया जा रहा है, क्यों गवर्नमेंट S 400 को लेकर इतना साइलेंट रहना चाहता है और भारत को लेकर Russia और अमेरिका के बीच या फिर उनके मीडिया के बीच कैसा वार चल रहा है उसके ऊपर भी बात करेंगे। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, अगर आपको याद होगा पिछले साल जब राफेल आया था उससे दो तीन दिन पहले सारा न्यूज आ गया था, राफेल फाइटर जेट फ्रांस की कौन से एयरबेस से आएंगे और भारत में वो कहाँ उतरेंगे, सारा न्यूज आप सबके सामने थी और एक तरीके से आप कह सकते हो लाइव टेलीकास्ट चल रहा था। लेकिन S 400 के साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ। इसके साथ दोस्तों S 400 को लेकर अब आपके मन में बहुत सारे सवाल होगा। आपके मन में पहला सवाल होगा शायद S 400 का बहुत ही कम पार्ट आए होंगे, क्योंकि एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम तो सिर्फ देखने में एक यूनिट नहीं है। मतलब एक तरीके से आप अगर एक फाइटर एयरक्राफ्ट को एग्जाम्पल लो तो एक राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब एक ही जेट आपके सामने रहा, लेकिन अगर आप एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम का यूनिट बोलोगे उसके अंदर बहुत सारे सिस्टम आ जाते हैं। अगर हम S 400 के एग्जाम्पल ले, अगर हम S 400 को एग्जाम्पल के तौर पर ले तो एक S 400 की बैटरी में बहुत सारे लॉन्चर होते हैं। एक S 400 system unit में 70 के करीब लॉन्चर ट्रक हो सकते हैं। हालांकि भारत को जो S 400 मिला है, कहा जाता है उसमें 24 लॉन्चर यूनिट होंगे। इसके साथ राडार से लेकर और भी बहुत सारे सिस्टम उसके अंदर होगा। तो अगर हम एक S four hundred यूनिट को एक साथ खड़ा करेंगे तो उसके आगे Rafale Jet कुछ भी नहीं है। अब जो भारत को मिला है, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दो लॉन्चर यूनिट, कुछ राडार और भी कुछ सिस्टम मिले हैं। मतलब एक तरीके से पूरा S four hundred system अभी तक भारत को नहीं मिला है। और कितना मिसाइल मिला है और जो मिसाइल मिला है उसका रेंज कितना है उसका भी खुलासा नहीं हुआ है। हालांकि और एक महीना लग जाएगा भारत को पूरा एक यूनिट मिलने में, और ये सारे अब सी रूट से आ रहे हैं और कुछ शायद हवाई मार्ग से भी आ सकते हैं। हालांकि कुछ रिपोर्ट ये दावा करता है S three hundred system को भी भारत पहले यूज किया था। हालांकि अभी तक कोई कंफर्म न्यूज नहीं है, कभी भी गवर्नमेंट की तरफ से ये न्यूज को सही नहीं बताया गया और फेक भी नहीं बताया गया। अगर हम ये न्यूज को सही भी माने, क्योंकि दोस्तों तब बात अलग थी, तब भारत का पावर 90 के टाइम में उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन अब बात बिल्कुल अलग है। अब तो हम खुलेआम S four hundred का डील किए तो S four hundred delivery की न्यूज़ को छिपाने की कोई वजह ही नहीं थी। क्योंकि अगर आप ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये न्यूज़ पहले Russia के मीडिया से ही आया है, तास से, उसके बाद स्पुतनिक भी इसको रिपोर्टिंग किया। पहले ये भारत की तरफ से या फिर इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से कुछ भी न्यूज़ नहीं दिया गया था। इसके साथ अगर आप Russia की मीडिया को देखोगे भी, उनका जो ऑफिशियल बताया वो दुबई के एयर शो से बताया था। ऐसा नहीं है कि Russia से ही ये न्यूज़ आया था। उस, ये ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ आपको थोड़ा आगे बाद में बताऊंगा, ये भी एक पॉइंट हो सकता है। लेकिन अब कुछ दोस्त कह सकते हैं अब हमारा चीन पाकिस्तान के साथ विवाद चल रहा है तो इसलिए शायद भारत सरकार सीक्रेटली लाकर उसे डिप्लॉयमेंट करना चाहता हो, इसलिए ये न्यूज़ को मीडिया के सामने नहीं आने दिया गया। देखिए ये लॉजिक भी सही नहीं होगा। हाँ, हमारा चीन के साथ विवाद तो चल रहा है, लेकिन सबको पता था भारत को पहला S four hundred system की बैटरी का जो डिलीवरी होगा वो इस साल के आखिर में होगा। अब तो नवंबर चल रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ महीने के अंदर ही भारत को मिलने वाला था और उसी हिसाब से ही हो रहा है। तो ये बात को छिपाने की कोई मतलब एक तरीके से लॉजिक नहीं बैठता है। और दोस्तों ऐसा भी नहीं है, अगर कल को हमें S four hundred system मिल जाता है तो वो बहुत ही कम टाइम में या फिर कुछ दिन के अंदर ही ये डिप्लॉय हो जाएगा। उसके लिए भी हमें कुछ महीना लग सकता है, क्योंकि सारा सिस्टम आएगा, उनके बीच कोऑर्डिनेशन होगा, फिर उसको जाकर तैनात किया जाएगा। अब कुछ दोस्त कहेंगे भारत शायद इसीलिए ये न्यूज़ को ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया क्योंकि हमें अमेरिका के सैंक्शन का डर है, क्योंकि आप सब जानते हैं अमेरिका तो पिछले एक साल से भारत के पीछे पड़ा है। S four hundred की डील कैंसिल कर दो या फिर कार्सा का सैंक्शन के लिए रेडी रहो। अब जब ये न्यूज़ आया उसके ठीक एक दिन पहले आप फोटो में देख सकते हो अमेरिका के बहुत सारे सीनेटर आए थे भारत और वो मोदी जी के साथ S four hundred को लेकर भी बात की। हालांकि दूसरे टॉपिक पर भी बातचीत हुई, इंडो पैसिफिक के इशू को लेकर, साउथ चाइना सी, अफगानिस्तान, बहुत सारे मुद्दे पर भी बातचीत हुई, लेकिन उसमें S four hundred का डील भी एक की पॉइंट था। तो हो सकता है भारत ये सारे दबाव को टालने के लिए S four hundred मिलने की खबर को कुछ दिन छिपाने की कोशिश की हो। दोस्तों ये सवाल या फिर ये लॉजिक भी ठीक नहीं बैठता है। इसका और एक एंगल है, मैं थोड़ा आपको आगे बाद में बताऊंगा, लेकिन मेरा कहने की ये मकसद है आप कितने दिन तक छिपाओगे, क्योंकि डील तो सबके सामने हुआ है और जब मिसाइल मिलेगा, तैनात होगा, सबको पता भी चल जाएगा। पंद्रह बीस दिन या फिर एक महीना छिपाकर आपको क्या मिलेगा।
अब अमेरिका को अगर सैंक्शन लगाना है तो वो भारत के ऊपर लगाएगा ही। अगर अमेरिका कोई दूसरा रास्ता ढूंढ रहा है, भारत के ऊपर दबाव डालकर कोई अच्छा ट्रेड डील किया जाए जिससे अमेरिका को फायदा हो, या फिर भारत के ऊपर दबाव डालकर अमेरिका का ज़्यादा हथियार भारत को बेचा जाए, अगर अमेरिका का वो वाला माइंडसेट है तो फिर वो तब तक मनाने की कोशिश करेगा जब तक भारत उसकी सारे कंडीशन को ना मान जाए। जब अमेरिका देखेगा नहीं अब भारत उसकी बातों को नहीं मान रहा है तो शायद वो सैंक्शन की तरफ जाए। अगर सैंक्शन ना भी लगाए तो कुछ ऐसा रूल लाए जो भारत को हर्ट करे। ऊपर से देखने को तो ज़्यादा पता नहीं चलेगा, लेकिन अंदर से भारत को जितना नुकसान होना चाहिए उतना होगा। अब आता हूँ दूसरा पॉइंट पर। देखिए आप ध्यान से देखो, पहले न्यूज आया कि अमेरिका के सीनेटर भारत आए हैं और वो S 400 के सैंक्शन को लेकर बात करेंगे। ठीक उनके विजिट के एक दिन के बाद ही रशिया के मीडिया से ये खबर आया, हम तो S 400 भारत को देना शुरू कर दिए हैं। अचानक ये खबर आया। तो एक तरीके से रशिया भी मतलब अमेरिका की टांग खींचने की कोशिश कर रहा है। तुम अगर भारत से हमें दूर करने की कोशिश कर रहे हो या फिर S 400 भारत ना खरीदे ऐसा कोशिश कर रहे हो, ऐसा कोई पॉसिबल नहीं होगा। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो भारत को लेकर अब रशिया और अमेरिका के बीच लड़ाई चल रहा है, क्योंकि ये सब चलता है। अगर मैं मुझे याद है दो तीन साल पहले एक न्यूज आया था, तब ये न्यूज को जानबूझकर फैलाया गया था। भारत ने अमेरिका के जो बड़े बड़े नावल ऑफिसर है उनके साथ जब वार एक्सरसाइज चल रहा था तो उनको रशिया की पनडुब्बी में आने की अनुमति दी थी। लेकिन दोस्तों ये खबर फेक थी, ये खबर को अमेरिका की तरफ से जानबूझकर फैलाया गया था ताकि रशिया के मन में डाउट हो कि नहीं भारत कुछ गड़बड़ किया है, ताकि उन दोनों देशों के बीच दोस्ती में थोड़ा कड़वाहट आए और उस चीज़ का फायदा अमेरिका उठाए और अमेरिका भारत के ज़्यादा नज़दीक आए। अब रशिया की मीडिया से ये खबर फैलाने के पीछे ये भी एक मकसद हो सकता है। अब अगर भारत के ऊपर अमेरिका ज़्यादा दबाव डालेगा तो नो डाउट अब भारत रशिया की तरफ जाएगा। इसलिए दोस्तों ये भी एक पॉइंट हो सकता है। अब आता हूँ आखिर पॉइंट की तरफ। दोस्तों आखिर में ये हो सकता है शायद भारत का ये प्लान हो, जब पुतिन साहब भारत आएंगे तब ये लोग S 400 को लेकर Celebrate करेंगे या फिर उसे अनाउंस करेंगे ताकि एक मीडिया कवरेज ज़्यादा मिले, और कुछ कारणों की वजह से शायद रशिया इसे पहले अनाउंस कर दिया। ये कंफर्म हो जाएगा और 10-15 दिन के बाद, क्योंकि दिसंबर 6 तारीख को जो पुतिन साहब India आएंगे, अगर उसमें कोई बड़ा डील साइन होता है, देश के नेता गर्मजोशी के साथ मिलते हैं, तो पता चल जाएगा। और एक कारण है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, हो सकता है ये गलत भी हो, मुझे लग रहा है अब भारत और रशिया के बीच संबंध थोड़ा फीकी चल रहा है। अब शायद भारत रशिया के साथ जो संबंध है उसे बहुत ज़्यादा Celebrate करने की कोशिश नहीं करना चाहता है, या फिर रशिया को ये मैसेज देना चाहता है अगर तुम चीन के पास ज़्यादा जाओगे या फिर भारत को चीन के कंपेयर में ज़्यादा नंबर पर रखोगे तो संबंध कम हो सकता है। इसी वजह से उसे भी मीडिया कवरेज ज़्यादा नहीं दिया गया S 400 को, जिस हिसाब से हम फ्रांस या फिर राफेल डील को दिया था। दोस्तों आपको इस पॉइंट के अंदर क्या पॉइंट लग रहा है या फिर आप कुछ अलग पॉइंट सोच रहे हो, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।